नमस्कार, आप बिहार तक देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। एक व्हीलर रोड स्थित सरकारी बंगले से, से अब पशुपति कुमार पारस को जाना होगा। पशुपति कुमार पारस की पार्टी की तरफ से ये भी कह दिया गया कि 13 नवंबर को वो इस बंगले को खाली कर देंगे, लेकिन उनके इस ऐलान करने के साथ ही उनके बंगले का एक वीडियो खूब वायरल होने लगा, जिसमें ये देखा गया कि उनके बंगले के ऊपर जो एस्बेस्टस रखा गया था उसको भी उखाड़ कर ले जाया गया और साथ ही साथ एसी जो लगा था बिल्डिंग में उसे भी खोल कर ले जाया गया। हम इस वक्त उसी बंगले पे मौजूद हैं और ये जानने पहुंचे हैं कि आखिर एस्बेस्टस जो है वो क्यों उखाड़ कर ले जाया गया है। सबसे पहले तो आपको दिखा दें कि देखिए ये राम स्वर्गीय रामविलास पासवान, आ, ये स्वर्गीय रामचंद्र पासवान स्मृति भवन है और इसी स्मृति भवन के ऊपर जो एस्बेस्टस रखा गया था और साथ ही साथ जो एसी लगी थी उसे उखाड़ कर ले जाया गया है। सबसे पहले तो आप ये तस्वीर देखिए, यहाँ पर जो उसके ऊपर एस्बेस्टस था वो उसे हटा लिया गया है और साथ ही साथ जो भी कमरे में एसी लगाई गई थी, ये देखिए विंडो एसी यहाँ पर लगा हुआ था, लेकिन उसे अब खोल कर ले जाया गया है। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पे खूब वायरल होने लगा। बिहार में जब भी कोई बंगला खाली होता है तो खूब उसको लेकर के चर्चाएं जो है वो शुरू होती है। हमने इसको लेकर के राष्ट्रीय लोजपा के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं उनके राष्ट्रीय प्रवक्ता से श्रवण अग्रवाल से बातचीत की थी, फोन पर बातचीत की थी और उनके तरफ से ये कहा गया है कि जब भी किसी पार्टी को, राज्य के पार्टी को जब कोई बंगला मिलता है तो सिर्फ बिल्डिंग दी जाती है, उसके साथ जो डेकोरेशन का सामान होता है वो नहीं दी जाती है। और ऐसे में ये जो स्मृति भवन था इसे आज से काफ़ी साल पहले पार्टी की तरफ से 40 से 50 लाख रुपया खर्च करके इसे बनवाया गया था और इसके ऊपर एस्बेस्टस जो है वो पार्टी की तरफ से ही रखवाया गया था। साथ ही साथ जितने भी यहाँ पर सामान, सोफा, आ, सोफा, कुर्सी, टेबल और जो एसी लगाए गए थे वो सभी उनकी पार्टी की तरफ से लगाया गया था, नहीं कि भवन निर्माण की तरफ से। इसीलिए उन्होंने जो इस बिल्डिंग में मौजूद सामान था उसको उखाड़ ले गए हैं। आपको बता दें कि पशुपति पारस की पार्टी की तरफ से ये लगातार ये अपील भी की जा रही है कि उनके पास बहुत सारा सामान है जिसे वो उन्हें शिफ्ट करने में दिक्कत हो रही है, उन्हें जल्द से जल्द एक नए कार्यालय की आवश्यकता है और राज्य सरकार जो है उन्हें एक नया कार्यालय दे। लेकिन इस सब के बीच एक वीडियो जो खूब वायरल हो रहा था उसकी हकीकत जानने के लिए हम यहाँ पर पहुंचे थे और देखिए कि स्मृति भवन से एस्बेस्टस जो है वो गायब है और जो दूसरी तरफ है उसे भी उखाड़े जा रहे हैं। विजुअल्स के माध्यम से देखिए किस तरीके से जो सेलिंग छत है उसे उखाड़ा जा रहा है। ऐसा कहा गया है उनकी पार्टी की तरफ से कि इसका निर्माण जो है उनके ही पार्टी की तरफ से करवाया गया था। जब भी किसी भी पार्टी को बंगला मिलता है तो उस बंगले में सिर्फ बिल्डिंग ही मिलती है और डेकोरेशन का सामान जो है वो उस पार्टी के नेताओं को खुद वहां पर एडजस्ट करना होता है। और ऐसे में इनकी पार्टी की तरफ से ये भी कहा गया कि एसी, फिर फ्रीज, कूलर जितने भी सामान थे वो सब उनकी तरफ से खरीदे गए थे, जिससे उन वो लोग वापस ले जा रहे हैं। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।